स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है consignment accounting और आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया consignment क्या होती है, consignor क्या होता है, consignee क्या होता है, और उसके बाद हम लोगों ने देखा कि consignor जो है वो किस तरह से अपने पास accounting कर रहा होता है और consignee किस तरह से अपने पास accounting कर रहा होता है। तो प्रीवियस लेक्चर की बेस पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। तो आप अगर क्वेश्चन नंबर वन देखें तो उसमें बिलाल कंप्यूटर्स कंसाइन कर रहा है नासिर को, और उसके बाद कुछ एक्सपेंसेस बिलाल पे कर रहा है, कुछ एक्सपेंसेस नासिर पे कर रहा है। उसके बाद नासिर वही कंप्यूटर्स जो है वो हायर प्राइसेस के ऊपर सेल कर रहा है और उसके बाद अपना कमीशन जो है वो चार्ज कर रहा है। उसके बाद जब वो कमीशन चार्ज कर रहा है तो यहाँ पे कमीशन चार्ज करने के बाद वो टेन परसेंट कमीशन चार्ज कर रहा है। उसके बाद वो जो जो रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन की, क्वेश्चन में रिक्वायर किया जा रहा है कि consignor का आपने जर्नल प्रिपेयर करना है और साथ में consignment account बनाना है। तो हम लोग इसकी बेस पे क्वेश्चन नंबर वन जो है वो सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब साथ साथ हम लोग बिलाल का जर्नल बनाते जाते हैं और साथ इसको डिस्कस करते जाते हैं कि कौन सी एंट्री जो है उसको किस तरह से परफॉर्म किया जाएगा और उसकी बेसिस के ऊपर किस तरह से हम लोग consignment account बना सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है आपके पास, यहाँ पे हम लोग शुरू करने लगे हैं, बिलाल का जर्नल बनाने लगे हैं। अब जर्नल का फॉर्मेट बनाना आप लोगों को आता है किस तरह से बनाते हैं। हम लोग रफली जो है इसको सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को कि किस तरह से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट अगर आप देखें तो बिलाल चीज़ें जो है वो कंसाइन कर रहा है नासिर को एक लाख रुपए की। तो यहाँ पे फर्स्ट वन जो भी एक्सपेंस होगा consignment के ऊपर वो भी consignment को चार्ज किया जाएगा और जो रेवेन्यू आएगा consignment की बेसिस के ऊपर जो इनकम आएगी consignor वो सारे का सारा किसको चार्ज करेगा, consignment को चार्ज करेगा। क्योंकि अब consignment बिलाल की तरफ से नासिर को भेजी जा रही है तो उसकी एंट्री हम लोग देखते हैं किस तरह से परफॉर्म करेंगे। तो फर्स्ट एंट्री आपके पास क्या आ जाएगी, consignment account आपके पास डेबिट आ जाएगा और goods sent on consignment account आपके पास क्रेडिट आ जाएगा।
एक लाख की चीज़ें जो है वो कंसाइन की जा रही हैं बिलाल की तरफ से नासिर को। तो ये फर्स्ट एंट्री आपके पास आ जाएगी जब consignment consignor की तरफ से consignee को भेजी जाएगी। उसके बाद क्वेश्चन में देखें तो बिलाल जो consignor है वो कुछ एक्सपेंसेस कर रहा है ऑन द consignment, तो वो एक्सपेंस है, एक्सपेंस भी आपका consignment को चार्ज होगा, तो consignment account आपका आ जाएगा डेबिट पे, consignment account डेबिट। अब यहाँ पे क्रेडिट हम लोग क्या करेंगे, चूँकि जो consignor है कैश बेसिस पे एक्सपेंसेस कर रहा है, आप यूँ कह सकते हैं जो consignor है वो खुद कैश दे के एक्सपेंस अखराजात कर रहा है। तो यहाँ पे जब भी एक्सपेंस इंकर होगा consignor की तरफ से तो वो चूँकि कैश पे कर रहा होता है तो यहाँ पे हम लोग कैश अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। अब एक्सपेंसेस वो कितने का रहा है, पाँच हज़ार के, तो ये पाँच हज़ार आपके पास आ जाएगा क्रेडिट पे। उसके बाद जो consignor है उसकी तरफ से जो consignment की गई है, बिलाल ने जो चीज़ें नासिर को भेजी थी, कंप्यूटर भेजे थे, वो नासिर एक लाख पचास हज़ार के सेल कर रहा है। अब यहाँ पे इनकम हो रही है तो इनकम भी बिलाल जो consignor है वो किसको चार्ज करेगा, consignment को ही चार्ज करेगा। अब consignment इनकम आ रही है तो ये हमारे पास आ जाएगी क्रेडिट पे कितने के साथ, एक लाख पचास हज़ार के साथ। अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि ये consignment क्रेडिट तो हम लोगों ने कर दी, रेवेन्यू तो हम लोगों ने कर दी, क्या इसकी कैश हम लोगों ने रिसीव की है? तो यहाँ पे हम लोगों ने कैश रिसीव नहीं की, इंस्टेड हम लोगों ने यहाँ पे कैश रिसीव करनी है। तो कैश किससे रिसीव करनी है, जो consignee है। अब यहाँ पे हमारे पास consignee कौन है, दैट इज़ नासिर। तो यहाँ पे हम लोग नासिर अकाउंट को अपने पास क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे एक लाख पचास हज़ार से। अब नासिर को यहाँ पे हम लोगों ने डेबिट क्यों किया है, ये हमारे पास बन रहा है हमारा डेटर, क्योंकि बिलाल ने नासिर को चीज़ें भेजी थी, अब नासिर वो चीज़ें सेल कर रहा है। तो यहाँ पे हम लोगों ने ऑन द स्पॉट हम लोग खुद, मतलब क्या कि जो बिलाल है, जो consignor है, वो कैश रिसीव नहीं कर रहा, बल्कि उसने कैश रिसीव करनी है। किससे रिसीव करनी है, consignee से, जो नासिर है। तो इस वजह से इसको यहाँ पे हम लोगों ने डेबिट कर दिया। अब यहाँ पे नासिर भी कुछ एक्सपेंसेस कर रहा है, वो एक्सपेंसेस नासिर कितने के कर रहा है, आपके पास हैं बारह हज़ार पाँच सौ के। अब consignor वो एक्सपेंसेस भी किसको चार्ज करेगा? consignment को। तो यहाँ पे आपके पास consignment account डेबिट हो जाएगा बारह हज़ार पाँच सौ के साथ। अब यहाँ पे क्रेडिट क्या होगा? चूँकि एक्सपेंसेस तो नासिर का रहा है, इसकी पेमेंट भी कौन कर रहा है? नासिर। तो अब हम लोगों ने यहाँ पे क्रेडिट क्या करना है? नासिर को। अब नासिर को यहाँ पे हम लोग क्रेडिट क्यों कर रहे हैं? बिकॉज़ यहाँ पे नासिर हमारे पास क्या बन रहा है? हमारा क्रेडिटर। अब क्रेडिटर कैसे बन रहा है? For the time being payment expenses की कौन कर रहा है? नासिर। तो हम लोगों ने अब यहाँ पे जो एक्सपेंसेस हैं वो नासिर को पे करने हैं। दैट्स वाई यहाँ पे नासिर को हम लोग क्या कर रहे हैं? क्रेडिट। उसके बाद नासिर अपना कमीशन चार्ज कर रहा है टेन परसेंट। अब टेन परसेंट कमीशन किस तरह से कैलकुलेट करेंगे वो हम लोग कैलकुलेट करते बाद में हैं, पहले फ़िलहाल इसकी हम लोग एंट्री करना सीखते हैं कि इसकी एंट्री किस तरह से होगी। अब कमीशन बिलाल ने पे करना है नासिर को ऑन consignment, तो नासिर ने जो चीज़ें बेची हैं उसके ऊपर उसने अपना कमीशन चार्ज करना है। अब जो कमीशन है वो एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस किसको चार्ज किया जाएगा? consignment को। तो यहाँ पे अगेन हमारे पास consignment क्या हो जाएगी? डेबिट हो जाएगी। अब ये जो एक्सपेंस है, जो कमीशन का एक्सपेंस है, consignor ने consignee को पे करना है, तो यहाँ पे ये अपना अगेन consignee को क्या बना देगा? क्रेडिटर। अब इसकी कैलकुलेशन किस तरह से करेंगे? सेल्स हमारी कितने की हैं? एक लाख पचास हज़ार की, कमीशन आपका है टेन परसेंट, तो ये आपके पास जो कमीशन consignor ने consignee को पे करना है वो कितना बन रहा है? पंद्रह हज़ार। तो यहाँ पे consignment का जो कमीशन है वो हम लोगों ने चार्ज कर दिया पंद्रह हज़ार। नीचे आप नरेशन में लिख सकते हैं चार्ज कमीशन ऑन सेल्स। तो ये आपके पास कमीशन की एंट्री भी होगी। उसके बाद हम लोगों ने consignment को क्लोज़ करना है। consignment को क्लोज़ करने से पहले अब हम लोग देखते हैं कि हमें consignment के ऊपर प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस। तो उसको फाइंड आउट करने के लिए हमें consignment account बनाना पड़ेगा। उसी की बेसिस के ऊपर हम लोग कह सकते हैं कि जो consignor है उसको consignment के ऊपर प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस। तो यहाँ पे आपके पास।
consignment account. ये कुछ इस तरह से आपके पास बन जाएगा consignment account, जस्ट लाइक हम लोग जो लेजर बनाते हैं उसी तरह से। तो अब हम लोग consignment account बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपके पास जिधर जिधर consignment है उसको हम लोगों ने ट्रीट करना है। अब फर्स्ट एंट्री देखें तो consignment आपके पास क्या हो रही है, डेबिट हो रही है। कितनी अमाउंट के साथ डेबिट हो रही है, 1 लाख की वजह से। अब किस, किस वजह से हो रही है, goods sent on consignment account की वजह से। सेकेंड एंट्री में अगेन आपके पास consignment क्या हो रही है, डेबिट हो रही है। कितने से डेबिट हो रही है, 5000 से। बज़ाहिर यहाँ पे आपका कैश अकाउंट है, लेकिन यहाँ पे क्या किया जा रहा है, consignor की तरफ से एक्सपेंसेस हो रहे हैं, तो उस वजह से आपकी consignment डेबिट हो रही है। ये यहाँ पे हम लोग ने साथ में मेंशन कर दिया कि ये बेसिकली एक्सपेंसेस है हमारे पास। थर्ड एंट्री देखें तो थर्ड एंट्री में आपके पास consignment क्या हो रही है, क्रेडिट। कितने के साथ क्रेडिट हो रही है, 150,000 के साथ। अब यहाँ पे किस वजह से हो रही है डेबिट। अब नासिर यहाँ पे अकाउंट डेबिट हो रहा है, लेकिन बेसिकली यहाँ पे जो consignment आपके पास क्रेडिट हो रही है वो सेल्स की वजह से हो रही है, क्योंकि नासिर यहाँ पे सेल्स कर रहा है। नेक्स्ट में consignment आपके पास डेबिट है नासिर अकाउंट की वजह से, बट यहाँ पे भी आपके क्या किए जा रहे हैं, एक्सपेंसेस, that is. उसके बाद नेक्स्ट में अगेन आपके पास consignment डेबिट है नासिर अकाउंट की वजह से। अब यहाँ पे आप क्या पे कर रहा है consignor consignee को कमीशन, तो ये आपके पास आ जाएगा 15,000। तो ये सारी की सारी एंट्रीज जहाँ पे हमारे पास consignment थी वो हम लोगों ने रिकॉर्ड कर लिया। तो अब इसका सिंपल हम लोग कर देंगे टोटल 150,000 ये आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पे रिमेनिंग बैलेंस आपके पास कुछ बच जाएगा, वो आप किसको चार्ज कर देंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को। अब ये कैलकुलेट करें तो ये कैलकुलेशन हमारे पास बनता है सत्रह हज़ार पाँच सौ। तो ये हमें consignment के ऊपर प्रॉफिट हो रहा है। तो ये प्रॉफिट जब हमारे पास हो रहा है इसको हम लोगों ने अपने पास रिकॉर्ड करना है। तो यहाँ पे अगर देखें तो consignment आपके पास क्या हो रही है, डेबिट, consignment account आपका डेबिट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को आप चार्ज कर देंगे इसको कितने के साथ, सत्रह हज़ार पाँच सौ के साथ। ये आपके पास एंट्री आ जाएगी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। उसके बाद लास्ट पे है हमारे पास ending inventory, goods and sent, goods sent on consignment. इसको हम लोगों ने ट्रेडिंग अकाउंट को चार्ज करना होता है। तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, गुड्स सेंट ऑन consignment, इसको हम लोग क्या कर देंगे अपने पास डेबिट, और ट्रेडिंग अकाउंट को हम लोग अपने पास क्या कर देंगे क्रेडिट। कितनी अमाउंट के साथ, वन लाख। अब यहाँ पे अगर हमें goods sent on consignment account का बी लेजर बनाना पड़ जाए तो वो हम लोग लेजर किस तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पे goods sent on consignment account आपके पास आ जाएगा। फर्स्ट एंट्री में देखें तो गुड्स सेंट ऑन consignment आपके पास क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है। किस वजह से, consignment account की वजह से, एक लाख के साथ। यहाँ पे आप इसको चार्ज कर रहे हैं ट्रेडिंग अकाउंट को, तो ये आपके पास आ जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट वन लाख। तो ये बोथ साइड आपके पास वन लाख आ जाएगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें हम लोगों ने सीखा कि अगर consignor का जर्नल बनाना हो तो वो किस तरह से बनाते हैं, और सेकंड पे अगर हमारे पास consignment account उसको किस तरह से प्रिपेयर करते हैं, और गुड्स सेंट ऑन consignment है इसको हम लोग किस तरह से प्रिपेयर करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू। अब इसमें देखें तो अकील consignor है और आपका सुफियान जो है वो consignee है। अकील टेन रेफ्रिजरेटर भेज रहा है एज अ consignment to Sufiyan per unit या पर रेफ्रिजरेटर उसका चार्ज है टेन थाउजेंड। उसके बाद कुछ consignor एक्सपेंसेस कर रहा है अकील, कुछ सुफियान जो consignee है वो एक्सपेंसेस कर रहा है, और आफ्टरवर्ड्स जो सुफियान है consignee वो आपका जो रेफ्रिजरेटर है जो उसके पास टेन थाउजेंड का आया था उसको ट्वेल्व थाउजेंड के हिसाब से सेल कर रहा है। उसके बाद consignee जो सुफियान है वो कुछ कमीशन चार्ज कर रहा है अपना फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से, एंड देन वो हम लोग देखेंगे कि consignment के ऊपर प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है और कितनी अमाउंट जो है वो consignee ने consignor को भेजनी है, वो हम लोग यहाँ पे इसको फाइंड आउट करेंगे और देखते हैं उसको किस तरह से हम लोग ट्रीट करते हैं। तो फर्स्ट एंट्री आपके पास consignment account आपका आ जाएगा डेबिट और goods sent on consignment account ये आपके पास आ जाएगा क्रेडिट। अब कितनी अमाउंट है, टेन रेफ्रिजरेटर हैं, एक रेफ्रिजरेटर की कॉस्ट है टेन थाउजेंड, तो ये टोटल आपके पास कितना बन गया, वन लाख। उसके बाद वन थाउजेंड एक्सपेंसेस इंकर किए जा रहे हैं अकील की जानिब से ऑन consignment, तो वो चार्ज किसको किए जाएंगे, consignment account को। तो यहाँ पे consignment account आपका डेबिट और कैश अकाउंट आपका क्रेडिट पे आ जाएगा, कितने के साथ, वन थाउजेंड के साथ। उसके बाद consignee की जानिब से कुछ एक्सपेंसेस पे किए जा रहे हैं consignor की तरफ से, वो भी किसको चार्ज किए जाएंगे, consignment account को, और पेएबल किसको हैं, सफियान अकाउंट को, चूँकि वो एक्सपेंसेस consignee ने फेस किए हैं, उसने बियर किए हैं, तो वो उसने किससे चार्ज करने हैं, consignor से। तो यहाँ पे जो consignor है वो सफियान को, जो consignee है उसको अपना क्रेडिटर शो कर रहा है। आफ्टरवर्ड्स सफियान ने जो रेफ्रिजरेटर टेन consignment के तौर पे वसूल किए थे उनको सेल कर रहा है ट्वेल्व थाउजेंड के हिसाब से। तो यहाँ पे consignment account आपका चूँकि इनकम हो रही है क्रेडिट पे, कॉस्ट कितनी है, टेन रेफ्रिजरेटर हैं, एक रेफ्रिजरेटर की कॉस्ट बारह हज़ार, तो ये आपके पास कितना बन जाएगा, एक लाख बीस हज़ार। फ़िलहाल consignor को ये कॉस्ट नहीं मिली, ये पैसा वसूल नहीं हुआ। इसने वसूल किससे करना है, consignee से। तो consignee को ये अपना यहाँ पे डेटर शो कर देगा सुफियान अकाउंट। कॉस्ट कितनी आ गई? एक लाख बीस हज़ार। आफ्टरवर्ड्स जो consignee है सुफियान, वो अपना कमीशन चार्ज कर रहा है ऑन सेल्स। तो अगेन एक्सपेंस है, consignor वो किसको चार्ज करेगा? consignment को। पेएबल किसको है? चूँकि consignee ने वो कमीशन चार्ज करना है तो अगेन यहाँ पे consignor जो है consignee को अपना क्रेडिटर शो करेगा। अब कमीशन किस तरह से फाइंड आउट करेंगे? वन ट्वेंटी थाउजेंड आपके पास उसकी सेल्स हैं, कमीशन आपका फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से, तो ये आपके पास कैलकुलेट करें तो बन जाता है अठारह हज़ार। तो यहाँ पे एटीन थाउजेंड कमीशन आ गया। उसके बाद हम लोगों ने देखना है कि consignor को प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, उसकी बेस पे वो किस बेस पे हमें पता चलेगा, उसके लिए हमें consignment account बनाना पड़ेगा। आफ्टरवर्ड्स हम लोग देखेंगे कि consignee जो सफ़ियान है उसने अकील को कितनी अमाउंट ट्रांसफ़र करनी है, उसके लिए हमें consignee का अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग पहले फाइंड आउट करते हैं कि consignment के ऊपर consignor को प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस। तो ये आपके पास consignment account, फर्स्ट एंट्री में consignment आपके पास debit due to goods sent on consignment account, ये आपके पास कितना है? वन लाख। सेकेंड एंट्री में अगेन consignment आपके पास डेबिट कैश अकाउंट की वजह से, लेकिन बेसिकली यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, एक्सपेंसेस की पे किए जा रहे हैं किसकी जानिब से? consignor की जानिब से। तो वो आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे वन थाउजेंड। नेक्स्ट एंट्री में अगेन आपके पास consignment डेबिट है ड्यू टू सुफियान अकाउंट। अब यहाँ पे भी एक्सपेंसेस किए जा रहे हैं consignee की जानिब से two thousand. Next one sales हो रही हैं, consignment आपकी क्रेडिट सुफियान अकाउंट, बट यहाँ पे आपकी बेसिकली जो रेवेन्यू आपके पास आ रहा है वो किसकी वजह से आ रहा है? सेल्स की वजह से। कितना रेवेन्यू आपके पास आ रहा है? वन ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद consignee दैट इज़ सफियान, उसने अपना कमीशन चार्ज किया है एटीन थाउजेंड। अगेन आपकी consignment डेबिट हो रही है सुफियान अकाउंट की वजह से, यहाँ पे आपका कमीशन पे किया जा रहा है, उसकी कास्ट आपके पास है एटीन थाउजेंड। तो ये हमारे पास जितनी भी consignor के अकाउंट के अंदर जो हम लोगों ने यहाँ पे अकील का जर्नल हम लोगों ने बनाया है, उसके सारे के सारे एक्सपेंसेस हम लोगों ने यहाँ पे लिख दिए। तो ये आप साइड टोटल करें तो ये इंक्रीज्ड है, ये आपके पास बन रही है वन ट्वेंटी वन थाउजेंड्स। तो ये आपके पास वन ट्वेंटी थाउजेंड है, यहाँ पे आपके पास one thousand profit and loss account, तो ये आपके पास टोटल वन ट्वेंटी थाउजेंड्स। तो अब बेसिकली हम देखें ये हमें प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है, तो आपकी consignment जो एक्सपेंसिव साइड है वो ज़्यादा है as compare to revenue side. तो ये आपके पास जो वन थाउजेंड है वो बेसिकली consignor को consignment के ऊपर क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो ये इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, consignment account आपके पास क्रेडिट हो रहा है, consignment account यहाँ पे आप इसको कर देंगे क्रेडिट वन थाउजेंड के साथ। किस वजह से ये सारे का सारा आप लॉस चार्ज करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को, तो ये आपकी एंट्री आ जाएगी प्रॉफिट एंड लॉस की। उसके बाद consignee रेमिटेंसेस भेज रहा है consignor को, उसने कितनी रेमिटेंसेस भेजनी है वो हम लोग देखते हैं कि कितनी रेमिटेंसेस है वो सफियान ने भेजनी है। तो इसके लिए हमें सफियान जो हमारे पास क्या है consignee, उसका अकाउंट बनाना होगा। तो simple this one is your Sufiyan account. तो यहाँ पे देखें फर्स्ट एंट्री सेकंड एंट्री, इसमें आपके पास कहीं पे भी consignee का कोई भी लेन देन नहीं है। थर्ड एंट्री में देखें तो consignment के ऊपर सफियान कुछ एक्सपेंसेस पे कर रहा है, तो सफियान अकाउंट यहाँ पे आपके पास क्या आ रहा है क्रेडिट, किस वजह से consignment account. अब बेसिकली यहाँ पे जो सफियान है उसने कुछ एक्सपेंसेस पे किए थे consignment के हवाले से टू थाउजेंड रुपीज़ के। उसके बाद यहाँ पे सफियान के पास अमाउंट आ रही है सेल्स की, सफियान डेबिट हो रहा है consignment की वजह से। अब यहाँ पे बेसिकली जो पैसे आ रहे हैं सफियान के पास वो किस वजह से आ रहे हैं, सेल्स की वजह से। अमाउंट कितनी आ रही है वन ट्वेंटी थाउजेंड्स। उसके बाद consignee ने, सफियान ने अपना कमीशन चार्ज करना है, consignment account आपके पास आ जाएगी। लेकिन यहाँ पे सुफियान क्या चार्ज कर रहा है, कमीशन, उसकी अमाउंट आपके पास कितनी है, 18,000। तो ये आपके पास जो है वो आ गया सुफियान का अकाउंट। अब इसकी बेस पे हमें पता चलेगा कि जो सुफियान है उसने अकील को कितनी अमाउंट ट्रांसफ़र करनी है। तो ये साइड आप देखें तो ये आपके पास कितनी बन रही है, 120,000। तो इधर आपके पास 120,000 में से दिस वन और दिस वन आप माइनस करेंगे तो ये आपके पास कितना बन जाएगा, 1 लाख। टोटल आपके पास कितना आ गया, 120,000। तो ये बेसिकली कैश अकाउंट है, जो कैश अमाउंट है ये सुफियान ने ट्रांसफ़र करनी है। किसको ट्रांसफ़र करनी है, अकील को। तो इसकी एंट्री यहाँ पे हम लोग करें तो इसकी एंट्री हमारे पास क्या आ जाएगी। अब यूँकि अकील ने अपने पास एंट्री करनी है, अकील कैश रिसीव कर रहा है, तो ये अपने पास कैश अकाउंट को क्या कर देगा, डेबिट कर देगा। किससे वो अमाउंट वसूल कर रहा है, consignee से, डेट इज़ सुफियान अकाउंट। तो ये आपके पास आ जाएगा 1 लाख। एट द एंड आपने जो गुड्स सेंट ऑन consignment है उसको ट्रेडिंग अकाउंट को चार्ज करना है, तो ये आपके पास आ जाएगी गुड्स सेंट ऑन consignment, ये डेबिट आपके पास ट्रेडिंग अकाउंट को चार्ज कर देंगे, अमाउंट इसकी आपके पास आ जाएगी 1 लाख। इसके बाद अगर आपकी रिक्वायरमेंट पे आता है कि आपने goods sent on consignment account भी बनाना है, तो वो क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर हम लोगों ने सीखा कि किस तरह से बनाते हैं, तो उसको फॉलो करके आप इसका भी, अ, goods sent on consignment account बना सकते हैं।